Hello and welcome to Tech Talks with Mohit. आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किसी इमेज में या किसी पिक्चर में अगर आपको कोई कलर चेंज करना हो किसी चीज़ का, तो वो आप कैसे कर सकते हैं। जैसे मेरे पास ये इमेज है, इसका अगर आपको कलर चेंज करना है इस आउटफिट का या इस बैग का या बैकग्राउंड का, तो वो कैसे हम कर सकते हैं। इसके लिए हमको एक टूल चाहिए होगा जिसका नाम है Adobe Photoshop। इसको हम ओपन कर लेते हैं। मेरे पास Adobe का Photoshop C S three extended version है। इसमें कोई भी वर्जन आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई दूसरा वर्जन है उसमें भी सेम ही फीचर्स होते हैं। तो इमेज हम यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं। और अब हमको एक टूल चाहिए होगा जो कि Photoshop में इनबिल्ट होता है। वो मिलेगा आपको इमेज पे जाके, एडजस्टमेंट्स पे जाके, Replace Colour, आपको इसको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि एक छोटी सी इमेज बन के आ गई है। अब बेसिकली आपको करना क्या है, सबसे पहला काम आपको ये आई ड्रॉपर टूल दिख रहा होगा, ये जो बन के आ रहा है ये कलर पिकर टूल है। बेसिकली इस कलर को ये कलर पिक करता है या कलर को सेलेक्ट करता है। तो हमें इस ड्रेस की कलर को चेंज करना है, तो पहले हम जाके इस ड्रेस की कलर पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं इसे येलो कलर सेलेक्ट हो गया है। अगर मैं बैक पे आके क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बैक का जो कलर है वो यहाँ पे सेलेक्ट हो गया है। वैसे ही अगर मैं बैकग्राउंड पे क्लिक करता हूँ तो ये देख रहे हैं आप, ये बैकग्राउंड का कलर यहाँ पे सेलेक्ट हो गया है। अब इसका पर्पस क्या है? पर्पस ये है कि आप एक स्पेसिफिक कलर एक बार में चेंज कर सकते हैं। तो उस कलर को आपको पहले सेलेक्ट करना होगा कि इमेज में वो कलर कहाँ पर है। आपको बेसिकली Photoshop को बताना होगा कि आप किस कलर को चेंज करना चाह रहे हैं। तो जैसे कि हमने इस ड्रेस पे क्लिक किया तो Photoshop जान जाएगा कि ये जो येलो कलर्स हैं इस इमेज में उसको हमें चेंज करना है। तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे येलो कलर सेलेक्ट हो गया है। अब ह्यू पर जाके, ह्यू का मतलब होता है कलर, तो आप किसी भी कलर में इसको चेंज कर सकते हैं इसको स्लाइड करके। यहाँ आप देख सकते हैं ब्लू, ग्रीन, ऑरेंज, रेड, बहुत सारे कलर जितने भी हो सकते हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं। अब इसको हम रेड कर देते हैं। और सैचुरेशन जो नेक्स्ट है, ये कलर कितना बोल्ड कितना डार्क है ये डिसाइड करता है। तो इस स्लाइडर की हेल्प से आप कलर के सैचुरेशन को बढ़ा सकते हैं। जितना ज़्यादा आप राइट में जाएंगे उतना सैचुरेटेड होता चला जाएगा ये कलर। तो थोड़ा सा इसको हम बूस्ट कर देते हैं। और जो लाइटनेस होती है वो बेसिकली वाइट्स एंड ब्लैक्स को एडजस्ट करता है। लाइटनेस को आप लेफ्ट में ले जाएंगे तो ये देखिए डार्क हो गया, ब्लैक हो गया, और जैसे ही आप राइट में ले जाएंगे ये वाइट होता चला जाएगा। तो इसको तो हमको सेंटर पे रखना है। अगर आपको ब्लैक या वाइट करना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
इसको हम रखते हैं सेंटर पे। अब आप देख सकते हैं कि ओरिजिनल हमारा येलो कलर था, वो हमारा रेड हो गया है। यहाँ पर एक चीज़ और बता देता हूँ इन्फॉर्मेशन के लिए आपकी कि ये जो दो रेडियो बटन्स बने हुए हैं, अभी इमेज सेलेक्टेड है। अगर आप सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको दिखाएगा कि ये इमेज के किस पार्ट को इसने सेलेक्ट किया हुआ है इस टाइम। इसमें आप थोड़ा सा देख सकते हैं कि बैग का भी पार्ट हाईलाइट हो गया है और ड्रेस का तो पूरा ही पार्ट हाईलाइटेड है। मतलब जब हमने क्लिक किया यहाँ पर तो जो हल्के से येलो कलर के टोन्स थे वो बैग में भी प्रेजेंट थे और इसी वजह से वो यहाँ पे दिख रहा है। हालांकि बहुत ही डिम और बहुत ही डल सा है, इसलिए आप जब ह्यू स्लाइडर को एडजस्ट कर रहे हैं तो वो बैग पे उतना असर नहीं दिखा रहा है। अब इसको ओके हम कर देते हैं। ये तो एक सिंपल सा तरीका था। मान लीजिए इमेज थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, वहाँ पर दो तीन जगह पे येलो कलर है या दो तीन जगह पर मल्टीपल कलर्स हैं, तो उस केस पे हम क्या करेंगे? तो उसके लिए एक Photoshop में टूल दे रखा होता है जो कि लेफ्ट एक टूल बार है, यहाँ पे दिया हुआ है। इसको बोलते हैं क्विक सिलेक्शन टूल। वैसे तो ये by default magic wand selected रहता है, बट इस पर राइट क्लिक करने पे ये ऑप्शन खुल के आ जाता है, यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो क्विक सिलेक्शन टूल क्या है, वो एक इमेज के पर्टिकुलर पार्ट को सेलेक्ट करता है आपके लिए। अब वो आपको मैनुअली सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ये अभी मैंने सेलेक्ट किया है टूल को और इस बैग को मुझे सेलेक्ट करना है, तो उस पर जैसे ही आप क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो जितना भी बैक का पार्ट है उसने आप देख रहे हैं सेलेक्ट कर लिया है। मगर इसको थोड़ा सा जूम करने पे एक चीज़ यहाँ पर दिख रही है, बैक का पूरा पार्ट सेलेक्ट नहीं हुआ है, तो हम थोड़ा सा जूम करके इसको सेलेक्ट करने की कोशिश यहाँ से करते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप टॉप पर यहाँ पर प्लस माइनस ये करके दिया हुआ है, तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो वो जो एग्जिस्टिंग सिलेक्शन है उसमें वो ऐड कर देगा थोड़ा सा और, ये क्लिक करने पे बस इस तरह से करके काफ़ी हद तक ये बैक।
क्वालिटी को लार्ज फ़ाइल की तरफ़ स्लाइड कर दिया गया, ओके कर दिया और इसको क्लोज कर दिया। अब हम फोल्डर में जाके देख सकते हैं दोनों इमेज।